नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि तुला रासी वालों का आज का दिन यानी की 2 दिसंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वेडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वेडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके धन संपती के बारे में दोस्तों पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाने से बहुत जियादा नीचे है आने वाले शमय के दौरान आपको अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चों पे ध्यान देना होगा कंट्रोल करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान अगर आप अपने फिजूल खर्ची पे ध्यान नहीं देते हैं कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले शमय के दौरान धन संपती के मामलों में पड़ेशानी का सामना आपको बहुत जियादा करना होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अपने समय को बहतर और शांदार बनाने के लिए आपको अपने मन से नफरत इर्षिया ऐसी जो भी नकारातमक भाबनाएं हैं उन भाबनाओं को आपको दूर करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान अगर आपके मन में ऐसी कोई भी नकारातमक भाबनाएं रहती है तो आपके शोवास्त के मामलों में आपका शमय आपका साथ नहीं देगा वैसे अगर आपके दामपत्ती जीबन की बात करें तो दामपत्ती जीबन के दृष्टी कोई से भी आपका शमय सामाने रहेगा दोस्तों आने वाले शमय के दौरान अपने जीबन साथी के साथ हसी मजाक के दौरान आपको महसूस होगा कि आप अपने जीबन के किसोरा अबस्था में दूबारा से पहुच गए हैं और इस कारण से आने वाले शमय के दौरान आपका दामपत्ते जीबन बहुत जियादा बिहतर और शांदार होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्य साली अंक है तीन यनी की थिरी आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्य साली रंग है नारंगी और सुनहरा दोस्तों आने वाले शमय के दौरान अपने समय को बिहतर और शांदार बनाने के लिए आपको बजरंग बली के मंदिर में हनुमान जी के मंदिर में बादाम का प्रसाद चढ़ाना होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जियादा बिहतर और शांदार होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें धन्यवाद